तेजी से बदलते हुए जमाने को देखकर हर माता के तब यह चिंता सताती है कि अपने बच्चे को इस बदलाओ के लिए कैसे त्यार करें ताकि उनका बच्चा तेजी से बदलते हुए जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर चल सके जिसके लिए parents बच्चे को पढ़ाई करने के लिए जोड़ देते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि बच्चे smart और समझदार ज़्यादा पढ़ाई करने से बनते हैं लेकिन पढ़ाई के अलावा भी बहुत से इसे चीज़े हैं जो बच्चो को समझदार और तेश दिमाग वाला बनाती हैं जिसके लिए माता-पिता को कुछ खास बाते ध्यान में रखने की ज़रुत है इस्कूल की किताबों के अलावा बच्चो को स्टोरी बुक्स पढ़ने की आधिटा ले स्टोरी बुक्स पढ़ने से बच्चो का दिमाग क्रियेटिव बनता है साथ ही बच्चे समझदार भी बनते हैं बच्चो को साथ बिठा कर होमवर्क करवाएं बच्चों से एक दोस्त की तरह बात करें उनकी परेशानियों को जानने की कोसिस करें साथ ही जीवन में उन्हें आगे बढ़ने के लिए प्रोसाहिद करें अपने बच्चे को आउटडोर गेम खेलने पर जोड़ दें क्योंकि आउट्डोर गेम्स खेलने से बच्चा सारी रिकुन मालसिक रूप से मजबूत बनता है इससे बच्चे के सेहत तो अच्छे रहती ही है साथ ही दिमाग बितेज होता है बच्चों को जादा टीवी नहीं देखना चाहिए क्योंकि बच्चे टीवी प्रोग्राम में इतने जादा हो जाते हैं कि वो गंटों तक टीवी के आगे ही बेठे रहते हैं जिससे कि उनका मान से विकास नहीं हो पाता है इसलिए बच्चों को जितना हो सके टीवी से दूर ही रखना चाहिए अधिकतर लोगों को आपने कहते सुना होगा कि बच्चा वही सीखता है जो दूसरों को करते हुए देखता है इसलिए बच्चे के सामने आप भी जादा से जादा एक्टिव रही है बुक्स पढ़िए, एक्सरसाइस करें, क्रेटिव चीजे करें कि बच्चे पर पोजिटिव असर पड़े इसके अलावा घर के छोटे मुटे कामों में बच्चे से मदद लेना चाहिए थोड़े बहुत उनकी काम ने खुछ से करने दे इससे उनमें आत्मविस्वत स्पेदा होगा और चीजों को लेकर उनमें सही समझाएगी